नमस्कार दोश्टों स्वागत हैं आपका इजी कुख शो में आज मैं आप लोगों को सौफ्ट और स्पंज इडली बनाना बता हूँए कि मैंने कुछ इडली बनाई भी है देखिए कितना स्पंजी है तोड़ों तरफ से अच्छी तरफ से कुख हो गया है इसे तोड़ के भी बताती हूँ यह देखिए कितना स्पंजी है हमारा इडली और इसमें अच्छी तरीके से खमीर उठ गया था इसी वज़े से यह फूप भी हो चुका है तो अगर आपको इसे तरीके का स्पंजी और सॉफ्ट इडली बनाना है तो हमारे इस वीडियो को पुरा देखे तो चलिए भीना देरी के वे इस रस्वी की सुवात करते हैं इडली में सबसी इंपॉर्डन होता है उसका बैटर बनाना कि आप किस तरीके का बैटर बना रहे हो बैटर बनाने के लिए यहां मैंने लिया है चार कप चावल जो कि मैंने छोटे वाले चावल लिये है यहां मैंने चार कप चावल लिया है और एक कप उरत का डाल लिया है उसके बाद हम क्या करेंगे दोनों को चावल और उरत डाल को चार घंटे के लिए भीगो कर छोड़ देंगे और उसके बाद जब चावल और दाल ह बनाया है अभी और ये काफी स्मूथ है आपको जड़ा सभी दरदरा पेस्ट निवनाना है आपको महीन पेस्ट बनाना है तो इसमें अब हम डालेंगे नमक हाफ टीज स्पूर चुटकी भर बेकिंग सोडा हम ये इसलिए डालते हैं ताकि हमारा इडली का जो बैटर है उसका मेथी के दाने भी फुला कर उससे पीस कर इसमें अड़ कर सकते हो लेकिन वो ऑप्सनल है इसे अच्छे से हम मिलाएंगे ताकि हमारा बैटर का जो खमीर है वो अच्छा से उठे हमारा यहां पे बैटर रेडी है अब हमें क्या करना है इसे बारा घंटे के लिए आपको छो देंगे और इसे बारा घंटे के लिए छोड़ देंगे बारा घंटा कंप्लीट हो गया है हम अपना बैटर देखते हैं खमीर उठाए या नहीं देखिए बैटर में बबल्स आ गया है इसका मतलब है कि आपके बैटर अच्छे तरीके से खमीर उठ गया इसे मैंने ओवर न दिखा नहीं और इसे अच्छे से चलाएंगे इस तरीके से आप चाहो तो इसी बैटर से आप धोसा भी बना सकते हो बस धुकोसे की लिए थोड़ी सी बैटर और पत्ली होनी चाहिए और हमारे इदली के लिए फोड़ी सा बैटर गाहरा होता है मैंने यहां पर इडली स्ट में यहां पर लिया है मस्टर्ड वायल इसे ब्लस की सहायता से सारे स्टैंट पर इस तरह से वायल से गई पर लेंगे इससे आपका इदली नीचे लगेगा नहीं वाइन वाइन करके इसी तरह से सारे स्टेंग पर वाइन से ग्रीज कर लेते हैं मैंने इहाँ पर मस्टर्ड वाइल लिया है आप चाहोतो रिफाइन वाल या फिर बटर का भी यूस कर सकते हैं यह देखिए मैंने एक अज्वी में बाकी में भी इस तरह से लगा देगे बड़े वाले स्पून से जादा नहीं बढ़ना है क्योंकि यह हमारा इडली बाद में पक जाएगा तो यह थोड़ा सा स्पंजी होगा और ऊपर की ओड़ाएगा देखिए इस तरह किसे मैंने भड़ा है अब इस तरह किसे बाकी सब भी को भड़ेंगे दूसरी तरफ मैंने इडली मेकर को गैस पे चढ़ा रिया है और मैंने यहां तक पानी को भड़ा है देखिए हमारा पानी भी एची की तरीके से स्टीम हो चुका है तो हम इसमें एकल करके डाले इडली का इस्टायर इस तरीके से मैंने सारे स्टैंस को लगा दिया है और इसे अब इसकी ढखन की सहीता से ढख देंगे गैस के आज को मीडियम लखना है और इसे दस मिनिट तक कुप खोले तो हमारा यहां पे 20 मिनिट कम्प्लीट हो गया है अब हम चेक करते कि हमारा इडली अच्छे तरीके स पका है या नहीं यह देखिए हमारी इडली अच्छे तरीके से पॉफ हो गई है और ऊपर की और आ गई इसका मतले है कि हमारी इडली अच्छी तरीके से कूप हो गई है तो हम क्या करेंगे इसे गैस को कर देंगे बन और इसे एक प्लेट में निकालेंगे यह देखिए चल देखिए हमारी इडली कितनी स्पंजी है और यह पीछे और आगे दोलो तर्फ सचतर के से फूख हो गई है तो फ्रेंच हमारा यहां पर इडली बनके त्यार हो गया इसे मैंने बदाम की चटनी के साथ सर्फ किया है आप चाहँ तो इसे नारिल की चटनी के साथ या पर चने आपको यह वीडियो कैसा लगा हमें जरूर बताए और प्लीज हमारे वीडियो के लाइक शेयर कमेंट करना ना भूले तो आपसे फिर्म मुलाकात होगी अगले वीडियो में तब तक के लिए धन्यवाद